बिस्मिल्ला अर्हमार नहीं मेरा नाम डॉक्टर मुहम्मद हारिस खान पर की है अल्ला के फजल से लाखनों का सैकेटिक और सैकेटिक को चूं हम लोग डिसक्स कर रहे हैं कमपलस्टिव मास्टर विशन हमने पिछली दो वीडियो में देखा कि ये क्यों हो गई और स्क्रिव ऐसे आपको डेमजिस क्या हो गए ठीक है फिर हमने एक प्लैन दिया किस तरह आप इसको कम करते होगे वन साब वीग जब इससे कम कर सकें ठीक है तो ये हमने लाट्ट वीडियो में डिसक्स किया इस पार्ट थ्री में हम डिसक्स करेंगे कि वो क्या क्या खुराके है जो कि आपको वो जो डेमजिस जो नियूरोलोजिकल डेमजिस होए है जो आपको फिजिकल डेमजिस होए है इसकी वैसे वो कम से कम हो सके लेकिन खुराक ऐसी हो जो आपकी सेक्स को बहुत ज़दा एक्साइट ना करें आपके होने वाले लुक्सानाथ वो रिकवर हो जें लेकिन वो आपको सेक्स की तरफ इस तरह रागब ना करें कि आप दोबारा मास्टरबिशन की तरफ जाएं तो ये बड़ा मुश्चल काम है बड़ी सोच के समझ के मैंने आपको आज वो खुरा के मैं बताऊंगा कि अगर आप ये खाएंगे तो आपके जो अंदरूनी जो आजार है ये जो तकलीफे हैं जो डैमजिस हैं ये रिकवर रुना शुरू हो जाएं अच्छा अब सबसे पहले है कि खुरा कैसी हो एक है कि उस खुरा की खुबी ये हो कि ये स्ट्रेस को कम करें क्योंकि स्ट्रेस बहुत ज़दा बढ़ गया और ये स्ट्रेस जो है ये मुश्री मसायल कर रहा है तो वो आपके नैच्रूल किसम के एंटी स्ट्रेस खुरा के हो जो कि आपको स्ट्रेस से दूर रखें और वाकिए इन चीज़ों की कमपसिव मास्विशन दुरा कमी भी बहुत ज़दा हो जाती है अब सबसे पहले जो चीज़ आपको चाहिए वो मेरे हसाब से मेगनेशियम है कि मेगनेशियम अगर आपकी बॉड़ी के अंदर हमारे हाँ बहुत कम हो बगई है बगिए पूरी दुनिया में ही काम हो बगई है आपकी स्ट्रेस में भी कम हो गई है मास्टरविशन को आप छोड़ें उह तो स्ट्रेस कर रही है स्ट्रेस की वह ऐसे लोगों में मेगनेशियम की कंजपशन जो है वो बहुत ज़्यादा कम है और वो यूरिन वेरे में भी निकल जाती है दूरिन स्ट्रेस और फिर जो मेदे में आप एंटरसिट पर रखाते हैं मेदे मेदे में एक दाविद को दूर करने की जो मेडिसन होती है यह मेंगनेशियम की दूर्शन को यह कम कर रही होती है तो मेंगनेशियम का यहां पर पढ़ जाया है काल और अगर मेंगनेशियम की आप कॉंटिटी बढ़ जाया आपके अंदर तो आपके यह डाउन रखती है इसके सप्रिमेंट्स भी मिलते हैं मुख्लिक रिसम की आपको मेडिसिंस मिल जाती हैं कैल्चियम मेगनेशियum जिंक का यह पूरा कर सकते हैं लेकिन नैट्रो फॉराकों में भी मेगनेशियum कई हैं जी चीदों में बहुत पाया जाता है जैसे मिसाल के तोर पे फालक है इसमें बहुत मेगनेशियum है फिर आप तो आप मेंगनेशियम वहां से ले सकते हैं जैसे मैंने पताए आप पालग से ले ली आपने मेंगनेशियम का जो सबसे अच्छा जो सूर्स है वो आपके सामने पालग और पंप्किन सीट की स्थेकल में बने आपको बता दिये थे फिर इसके बाब़ा केलशियम कैल्चिम तो आपको पता ही है ये तो दूद में, डेरीज में इन चीज़ों में कैल्चिम बहुत जबाँ होती है फिर इसके लावा आप मुरेंगा लीव्ज में बढ़ी होती है ठीक है? आपकी जो सबसे आला जो आपको मिलती है केलشیوم, ये आपको यखनी में मिलती है लेगी यखनी क्यों खुबी है कि इसके साथ आपको मेंगनेशियम भी बहुत सारे बिल जाती है जो हड़ियां जो है ये बिसिकल है, मेंगनेशियम और केलशियम दोनों को मिला आके बनती है जखनी जब बनाए थोड़ा है सिरका डाल दें तो फिर मेगनेशियम और कैल्चियम की और अब्सोर्चन जो ज़िए आपकी जखनी बहुत आला चीज है तो अब वो आप लेंगे इसमें कैल्चियम भी पूरी होगी और आपकी मेगनेशियम भी दूर उसकी कमी दूर होगी फ उसमें खाफ़न खूप पिर पॉम्किन सीट वगे जाती है यह आपको הूल ग्रेंज में मिल जाती है जी Stre nuggets लेकिन आपको इसके सप्लिमेंट-बेंट भी मिल जाते हैं लेकिन यह तेनों जो चीजें हैं मेगडेशियम कैशियम जिर्ट यह आपके nerves को calm down रखती है और आपकी craving के level को ये कम रखती है तो आपने supplements के जरी है या खुराफों के जरी है आपने इसको पूरा करना है तो आपको masturbation के साथ होने वाले damages जो है जो आपके अंदर इससे recover होना शुरू हो जाएंगे फिर vitamin D है vitamin D आपको पता है एक सबसे एहम चीज़ है इसके बेश्मार फाइदे है ये को enzyme है जो कि आपको depression से भी दूर रखते है आपको गबराहड anxiety से भी दूर रखते है stress level भी आपका ये कम कर देता है testosterone के protection में भी इसकी रोल है और आपको बजाएश के sources जो है ये आपको ये सुबह सबसबा संचाइन जो है ये करमड करती है cholesterol को into the vitamin D तो sunshine आपने लेनी है तो इन चीज़ों से आपको फाइदा है vitamin D आपके supplements भी मिल जाते है once a week आप ले लेते हैं वो दो लाक यूनिट वाली तो वो आपकी vitamin D पूरी रहती है लेकिन vitamin D वाके इनसान को ये बड़ा irritability को भी कम रखती है और craving से भी आपको ये बचा के रखती है ठीक है फिर आज़ती है आपकी एक बड़ी ऐहम खुराज जो से हम करते है food full of fibers अब fiber की एहमियत जो है वो लोगों नहीं जानते हैं लोगों ख्याल है कि fiber का क्या फाइदा है fiber खाली fiber क्या कि उसे कबस दूर हो गई आपकी खुराग में fiber जाला होते है fiber क्या होते हैं ये basic कार्पो हाइडरो होते हैं कि जिसको आप डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं और ये आपके स्टूर में जाते हैं और कबस को आप लिए ठीक करते हैं लेकि ये इसका एक minor सा फाइदा है इसका जो major फाइदा वो ये है कि ये जो fiber food है ये आपके good bacteria की खुराग होते है good bacteria इस fiber को consume करते हैं और फिर वो products पैदा करते हैं metabolites पैदा करते हैं जिसमें खाल तौर पे butyrate, acetates ये बहुत एहम है क्यों ये पूरी body में से inflammation को कम करते हैं और अभी मैं बताओंगा कि ये inflammation जो है जो के compulsive masturbation जो इसे पैदा हो गई है ये इसको ये दूर करते हैं और इसके अलावा इसकी वैसे good bacteria जो है ये आपका stress level और depression level इसको भी ठीक रहते हैं और आपकी जो vessels हैं इसमें भी health में इसका बड़ा एहम रहुता है और आपके जो bacteria का एक हम कहतें flora बुक्तलिक अच्छे और दूसरे bacteria की एक mixture होता है ना हमारे आंथ के अंदर ये उसको ये ठीक रखते हैं और leaky gut से आपको बचा करते हैं leaky gut होता है कि एक ऐसी food आपके चले जाती है खून के अंदर जो के अंदर inflammation पैदा करती है उससे बचा के रखते हैं ये बिटेरिया भी चले जाते हैं उससे भी बचा के रखते हैं तो ये fiber जो है ये आपके food में ज़्याद होना चाहिए आप फाइबरिस फूड कौन कौन सी पड़ी मुटी मुटी सलाज सलाज में खास और जो एहम है इस टाइम पे जब आप compulsive masturbation से recovery चाह रहे हैं वो है carrot गाजर हो गई कुकंबर ये खीरा हो गया आपका ये टुमाटर हो गया ठीक है और फिर बहुत ही आला जो है ना मेरे साथ में तो बड़ी खाता हो दिनराज वो है cabbage यानि के बंद को भी एक कौन की चीज़ है दूसरी ब्रॉकरी बहुत अच्छी है लेकिन वो महिंगे बढ़ी है cabbage मनास्ब कीमत की और खास जो रेड cabbage है वो ये इसमें डूटा मेट होता है ये आपकी लिकी गट के उपर बड़ा अच्छा है इसका कर्ट्रोल होता है अगर ये आप फाइबरिस फूल लें बक्टिरिया को फीड करें और वो मेटाबलाइट्स पैदा करें वो आपका डिप्लेशन भी दूर रखें और ये निजाएटी भी दूर रखें और आपको वेसल्स की डैमेज और दूसरे भी ठीक रखें तो ये आपकी खुराख में ज़्यादा से ज़्यादा होने थी और ये खास वर पे आपके अंगर और क्रेविंग है उसको भी ये रोके रखती है ठीक होगे है फिर आज़ते खुराख में आपके फूर्ट्स अब सारे फूर्ट्स की मैं आपको अजाद़ नहीं दूँगा इसमें मैं चांद एक फूर मिट्री और एंटी ऑक्सिडंट अफेक्ट जो है वो बहुत ज़्यादा होता है जैसे आपके कैबिज में भी बहुत था लेकिन खुराकों में फूर्ट्स में अनार अनार का सर्फ जूस नहीं अनार के दाने भी वो भी चुआ के खा जाये और बलके मैं तो कहता हूँ अना बना कि उसकी चाहे पिए अनार इतनी जबदस चीज़ा है कि इससे तकड़ा एंटी इंटी ऑक्सिडंट मैंने नहीं देखा और यह मेरी तक्रिवर्ट हर पेशन्ट की दुआई में यह किसका एक्स्टेक्ट शामल होता है जो कि प्रॉस्टेट और उसकी कई और बिमारियो को यह बड़ा माइंड को भी बड़ा अच्छा कंट्रोल दे रहा होता है तो आप अनार की हर चीज़ आप ज्यादा खाएं आप अमरूत खाएं यह भी इसमें फाइबर भी बहुत होता है विटामिन सी बड़ी हाई होती है एंटी ऑक्सिडंट दूसरे भी कई उसमें शाम अच्छी तरह आप दोलें बैर्रीज खाएं बैर्रीज पाकिसान में ब्रू बैर्रीज वरा तो नहीं आती है जादा मेंगी बड़ी होती है तो आप स्ट्रावभरीज हैं वो हमारी आती रहती हैं वो आप ले ठीक है लेकिन मैं इसराम और इंजीस हैं किन्नु है वो आप तो ये भी आप इंफ्लिमेशन आपको अंदर पहला करेंगे वो आप उसकी लिमिट ज़रा कम रखे आम है चख लें बस और क्या ठीक है इस दरह जो बहुत ज़्यदा मीठे है वो आप अभी जब तक आप आप रिकवरी चाह रहे है मस्टिविशन से उस से आप ये फ्रूट्स वे ना वो जो मैंने बताए हैं ये आप ज़्यादा लें ठीक है अब आपने इस तुरान जब आप रिकवरी के प्रॉसेस में है आप चाहते हैं कि डेमजिस भी दूर हो याने कि साम भी मर दे और लाठी भी ना तूटे शूगर हर फॉर्म में चाहे चीनी वैसे हो चाहे कि अंदर चाहे वो कुछ पेस्ट्रिया हो डॉनर्स हो आपके जूसिस में आपको पता है और इन डाली होती है फ्रुक्ट्रोज डाली होती है तो शूगर जो है ये आपके अंदर एक हल चल मचा देती है आपके अंदर anxiety पैदा कर देती है क्योंकि insulin response बड़ा strong आता है तो आप फिर masturbation के तरफ जाते है तो sugar जो है यह हर किसम की addiction को बहुत आप promote करती है यह खुद भी पेशे के लिए इडिक्शन है sugar जो है तो आपने sugar से avoid करना है अब sugar खाली मिठी नहीं होती आपकी यह डबरोटी है आपका चावल है आपका जो मेता है यह भी मिंट में जागे sugar में convert होता है और यह भी आपको आपके effect जेर है तो आप कोशिश करें इनको भी आप avoid करें उसकी बिटाए आप बगैर च्छना हुआ आटा लें आप विसंत के रोटी जाएँ खा लें बडामों के आटी की रोटी खा लें आप लोभया खा लें लोभया में हर चीज चामल है तो आप में फाइबर भी चामल है इसके अंदर मैंगनेशियम भी है जिंक भी है बहुत अला चीज़ आप एक पेला जो ह aids हो जाती है, आपको फाइबर भी मिल गया, प्रोटीन भी मिल गया, हर चीज़, सो मैं तो बहुत प्संद करता हूँ, लोबिये को, तो यह आपको बचा के रखेंगे, यह चीज़ें, ठीक है, सो आपने, मैंने बताया है कि आवाइड करनी यह चीज़ें, चाह कि है मैंने, कुछ आपके चीज़ें ने बताई है, जो आप, मैंने दूद है, यहाँ, तो लेकिन बाकी चीज़ें चीज़ें से आप प्रेज करें, नान, चिट्टा, डबरोटी चिट्टी, उससे आप बच के रहें, ठीक है न, यह आपको मास्टरबिशन के दर लेके जाएंगी, यह के दर क्रेविंग डियूस कर रही है, फिर इसके इलावा, आपके दर कुछ और चीज़ें भी हैं, जैसे कौफी है, चाए है, बहुत चीज़ें हैं, यह आपके जाके ना, अंदर प्रॉस्टेड औरिजिनरी सिस्टम को ना, थोड़ा से एक्टिवेट कर लेती हैं, ठीक है पशाब बाबर आ रहा है, वहाँ एक्टिवेटी का लेवल बढ़ जाता है, फिर हम मस्टरबिशिक से बजाते हैं, आप इनको कोशिच करें, चाए कॉफी जो है, प्र मसाले जो हैं, यह भी आपकी जो पशाब की नाली उसके अंदर ना हल चल ऐसे जाके, एको तुनका मास लेखना है, चाए वो मसाले ही चूना हो, तो आपने यह चीज़ें आपने पशाब नहीं लेनी, जब आप रिकबरी की फेजिस में हैं, कम कर रहे हैं, पर टाइम बिंग मैं आपको कह रहा हूं कि आप बीप या मचली वारा भी ना लें, यह भी सेक्स को बोड़ कर सी और मा को ठीक करने हैं, आप शादी की फेज में जा रहे हैं, तो फिर आपने हर वो खुराक खानी है, जो के आपको सेक्स को पर मोड़ कर रही है, चाए वो बीफ है, चाए अंडा है, चाए गोश्ट है, चाए प्याज है, कुछ है, पिर आपने कुछ नहीं छोड़ ना, पिर अपने खुराग की वोडियो में बताया है, कोको है, वो बहुत अच्छी dollars है अब अच्छी में बना, फिर आप त्रमूज लेए, आप त्रमूज का जूस लेए पिर आप ये चुकंदर का जूस लें ये चुकंदर खाएं या पिर हर चीज़ आप ने अच्छी खानी है जो सैक्टर पर हुएं लेकिन इस वक्त नहीं जब तक आप रिकवरी के फेज में आ रहे हैं आप कमसकंब चार छे महिने वन्स अवीक वाली फेज में आएं इसका मतल और फिजिकल रिकवरी जो है वो स्टार्ट हो गई है और आप काम पे लग गए हैं अपने प्रस्टेल्टी को आप इंप्रूव करें लोगों से मिलें अपने प्रस्टेक्शन की दर सबज्जों दें ठीक है और फिर देखिए इन फिरॉर्टी कॉंप्लेक्स भी आपका की इसमें मैंने मकमल तोर पे मास्ट्रिबिशन का कंपल्सिव मास्ट्रिबिशन का डेफिनिशन दी है नुकसानात बताए हैं फिर मैंने बताया है कि आप किस तरह इससे आप पाहर आ सकते हैं एक रूटीन बताईए लाइफ की फिर मैंने बताया है खुरा क्या खाएंगे और फिर आप में श्राजाला अपने जिन्दगी में वापस आएंगी। अब इसमें द्वाईयों का भी बड़ा रूख लेकिन द्वाईया जो ना बड़ा कॉम्प्लेक्स फेक्टर है। यह मैं नहीं बता सकता आम लोगों को क्यों यह नहीं कि जनाब बिल्ली जो है वो एक जो दौव नहीं सिखाती चड़ने का नहीं यह जो सैकेटरी की मेडिसन्स होती हैं इनका इस्तमाल बहुत कम्प्लेक्स होता है। हमें जिन्दगी कुजर गई है मुझे टीस साल हो गए हैं अब हमें कंट्रोल है अभी शायद नहीं है तो यह हैसे ही है जिसे बच्चे के हा लाइक करें शेयर करें आपको बताओं इसको शेयर करना सुआब है आपको लोग दौई देंगे इतनी हमारी कौम मास्टरबीशन यह वैसे तकलीव में है कि शायद बेरोजगारी जहारत चिजब संदी से नहीं है एक ही मसला है मास्टरबीशन का मेरे पस लोग आते हैं किस खुश रहें खुशें बांटें टाटरबर की अजाज़त दें आला हापूस